हे गाईज वेलकम बेक टो अबर चैनल विजन अकेड़नी क्लासेश आपके आज की वीडियो में 10 क्योशन रहेंगे जो की आपकी रहेंगे प्राचिन भारत से रेलेटेड प्राचिन भारत की हमने 10 क्योशन के दो लिक्चर पहले अलोड़ी बना दिये आपके तो जिसने भी लिए नहीं देखे है देख लिजिए क्योंकि आने वाले सभी एक्जाम के लिए इंपरिटेंट रहेंगे प्राचिन का लेवल्या को सभी देक हरे हो यह आपके अच्छे लेवल रखे हैं वेलें इस क्योशन थेमीबद्र केकर तो डुशन शोक, बी दियावाई काला शोक, सी दियावाई कनिश्क और डी दियावाई अजार्शत्रू. तो question number 21 का answer बताना है कि बौद्ध धर्म के महायान पंत का विकास किसके काल में हुआ था? इसका answer हो जाएगा आपका option number C, बौद्ध धर्म के महायान पंत जो थे महायान धर्म था आपका, उसका विकास आपका कनिश्क के काल में हुआ था, महायान पंत बौद्ध धर्म का एक पंत है, इसका विकास कनिश्क के समय में हुआ था, असंग ने इसकी शुरुवात की थी, इसकी शुरुवात किस ने की थी बोध धर्म के महायान पंत की तो कौन था वो असंग था ठीक है असंग ने इसकी शुरुवात की थी महायान पंत की महायान पंत है बोध धर्म का ही एक पंत है ठीक है हीनियान पंत और महायान पंत दो पंत है आपके बोध धर्म के तो महायान कि जो शुरुवात की थी वो असंग ने की थी question number 22 दिया हुआ आपको बोध धर्म का महायान और हीनियान में विभाजन किस संगती में हुआ बोध धर्म में total 4 संगती हुई थी आपकी प्रत्थम, द्विती, त्रती और चतोत तो आपको question में पुछा गया है कि बोध धर्म का जो महायान और हीनियान जो दो धर्म थे आपके बोध धर्म के अंदर उनका विभाजन कौन से संगती के अंतरगत हुआ था question number 22 का अंसर हो जायेगा जो 4 संगती थी आपकी last वाली इसमें आपका जो बोध धर्म था वो दो धर्म तोड़िया था कौन-कौन से? महायान और हीनियान ठीके? बोध धर्म महायान और हीनियान का विभाजन 4 बोध जंगती में हुआ था यह बहुत तर इस्वी में कश्मिर के कुंडल वन में हुई थी अध्यod संगती में आपकी सेवेंटी-टू इस्वी में हुई थी कश्मिर के कंडल वन में समagar इसके अध्यक्षत वसुमितर उर उपात्यक्षत अश्वगोश और चोथी पोध संगती थी आपकी इसी चोथी पोध संगती में आपका जो बोध धर्म था वो हीनियान और महायान दो भागों में विभाजित हो गया था ठीके अगला क्योशन दियावाई क्योशन नमबर 23 प्रथम बहुत दो संगती के अध्यक्ष कोन थे तो प्रथम बहुत दो संगती के अध्यक्ष का ओप्षन दियावाई अश्वगोश तो क्योशन नमबर 23 का अ तहां रटना प्रतम बोहतती के बारे में ये कभ ऊई थी अजाशत्रों के बारे में, थे दृती बौद्दा संगतैं अभी काला शोक के समय हुए थी और तरती बौद्दा संगति अश्ोक के समय हुए थी एक बार फिर से ृस्त बुर्दा संगति थी यह आपकी अजाशत्रों के समझाइ द्विती बोद्र संगती के अध्यक्ष कौन थे तो option A है आपका महा कत्षब, B दियावा वसुमित्र, C दियावा मोगली पुद्रतिस और D दियावा सबकमी तो द्विती बोद्र संगती के अध्यक्ष का आंसर क्या हो जाएगो 24 का option नमबर DN की सबकामी जो थे यह आपके द् काल अशोग के समय में हुई थे आपके duty बोद्र संगती और इसके अध्यक्ष कामी कब हुई थे 383 इस्वी पूर्वा में ठीके अगला question देखते है question number 25 किसके काल में चत्वरत बोद्र संगती हुई थे यह भी मैं आपको बताया option number D से हो जाएगा कनिश्क के समय में आपके चत्वरत बोद्र संगती हुई थी 72 इस्वी में ठीके चत्वरत बोद्र संगती 72 इस्वी में ठीके चत्वरत बोद्र संगती 72 इस्वी में कनिश्क के काल में हुई थी इसके अध्यक्ष वस्वमित्र थे उपाध्यक्ष अश्वगोश थे और यह कश्मीर के कुंडल वन मे कि चचुरत बोध्य संगेती हुई थी ठीक है और आपको कनिश्क का राज्टा उस तैंक कनिश्क शा सकते हैं अगला दियावे कर्षिन नमबर 26 गोतम बुद्ध के ग्रहत आग को कौन सा चिन्न बताता है यानि कि जब गोतम बुद्ध ने ग्रहत आग किया था तो उस ग्रहत कौन सा चिन्न बताता है अपशन ए चिन्न बुद्ध के निर्वाण को कौन सा चिन्न बताता है उप्शन ए कमल बी दे मअवा चकर सी दे आ गोडा और डी दियावा बोधी वरक्षन तो क्रिशन बुद्ध का निर्वान बताता आपका बोधिव्रक्ष गोतम बुद्ध को कुशी नगर में निर्वान प्राप्थ हुआता थीक है कहा प्राप्थ हुआता कुशी नगर में ध्यानकलों गोतम बुद्ध को कुशी नगर में निर्वान प्राप्थ हुआता इंपोर्टेंट क कमल जो है यह आपके गोतम बुद्ध के जीवन को दर्शाता है ठीक है गोतम बुद्ध के जीवन को कौन सा चिनल दर्शाता है कमल तेहां रखना कमल और बेल जो है आपके गोतम बुद्ध के जीवन से संबंदी थे अगला दियावा क्येशन नमबर 29 गोतम बुद्ध का सार् टीक है जो चन्ना हे गोतम बुद्ध का सार्थी था अगला दियावाय क्वेशन 30 कफंक का गोतम बुद्ध के जीवन से क्या संबंध है option A है सार्थी, B दियावाय घोडा, C दियावाय नोकर और D दियावाय पतनी तो कथंक जो था गोतम बुद्ध के जीवन में क्या संबंद रखता था वो क्या था गोतम बुद्ध का घोड़ा था आपका कंतक घोड़ा था आपका कंतक यह गोतम बुद्ध के जीवन में कंतक नाम दिया था घोड़े को उन्होंने तो घोड़ा जो है आपका गोतम बुद का शाही घोड़ा था तो यह आपके description complete हो गए है I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो प्रिस लाइक कीजिए कमेंट करका पताए यह वीडियो कैसा लगा और अगर आप चैनल पर ने आप सब्सक्राइब कर लीजिए से पास में जो बेल आकन स सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपका आने वाले वीडियो के notification मिल जाए तो मिलता है अगरे वीडियो में तक अगरे ध्यान रखिए अपना thank you guys